उत्राखण में आज कॉंग्रेस को अदालतों से बड़ी राहत मिली है सुप्रीम कोट ने कॉंग्रेस के नौ बागी विदहायकों की याचिका को खारिच कर दिया सुप्रीम कोट ने नैनिताल हाई कोट के फैसले को बरकरार रखते हुए बागी विधायकों को आयोगे करार दिया बागी विधायक अब कल होने वाले शक्ति परिक्षण में हिस्सा नहीं ले पाएंगे उत्तरा घंड के सियासी संकट पर सोमवार को ननिताल हाई कोट और फिर सुप्रीम कोट ने बड़ा फैसला दिया ननिताल हाई कोट ने कॉंग्रेस के सभी नौ बागी विधायकों को दल बदल कानून के तहत आयोगे कराद दिया है और मंगलबार को होने वाले फ्लोर टेस्ट में भी वो डैनले की मांग को खारिश कर दिया है हाई कोट के इस फैसले के खिलाफ बागी विधायकों ने सुप्रीम कोट में पी लगाई लेकिन यहां से विउने कोई राहत नहीं मिली इसका कोई मतलब नहीं है कि अधालत में आपको ध्यान होगा कि साथ बिंदू रखियते पहले कि साथ में क्या कहीं करप्शन है किसी की डिस्कौलिफिकेशन है तो आर्टिकल 356 हो सकता है नहीं सब्सक्राइब अधालत ने पहले 356 के मसले पर सुनवाई की और उसमें आदेश पारित कर दिया वो इंट्रीम रिलिफ के लिए कोई ग्राउंड उनके लिए नहीं बनता था उत्तरा खंडविदान सभा में मंगलवार यानि 10 मई को बहुमत परिक्षन होगा लेकिन शक्ती परिक्षन से पहले कॉंग्रेस को एक बड़ी जीत मिली है लिहाजा जो से भरे कॉंग्रेस नेताओं के निशाने पर बीजेपी है खाना कि बीजेपी नेताओं को अभी उमी आगे नयाय होगा और कल भी हमको नयाय मिलेगा इसका मुझे पूरा भरोशा है सब्धान सब्धा में बहुमत सावित करने के लिए 31 सदा से चाहिए कॉंग्रेस के पास अब 27 विदायक वचे है जबकि बीजेपी के पास 28 विदायक है बीएसपी, यूकेडी और निर्दरली मिलाकर 6 विदायक है जिनका समर्थन हर इश्रावत के साथ है बेरहाल कानूनी लडाई में मिली जीत पर बहले ही कॉंग्रेस नेता जश्न मना रहे हो लेकि असली परिक्षा तो अभी विदायसभा में होनी बाकि है जो विदायसभा में जीतेगा असली विजेता वही होगा अधर बीजेपी महास सच्चियू कैलाश विजेवरगी का कहना है कि हरी श्रावत कल भी अलपमत में थे और आने वाले कल में भी अलपमत में ही रहेंगे लेकि हमारे साथ कौन है यह तो कल पता लगेगा आपको मैंने पहले भी नहीं बताया था और आज भी नहीं बताऊंगा पर मैं यह दावे से कह रहा हूँ कि हरी श्रावत जी कल भी अलपमत में थे आज भी अलपमत में है और कल भी अलपमत उनका दिखेगा औगस्ता गोटाले को लेकर आज संसद में जोर्दार हंगामा हुआ राज सभा में कौंग्रेस संसदों ने प्रधान मंत्री मोदी के बयान को लेकर जम कर बवाल काटा छे बार स्थागित करने पड़ी अगस्ता घुसकांड पर संसत के बाहर प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी के बयान से भड़की कॉंग्रेस ने सुमवार को राजसभा में जम कर हंगामा किया राजसभा में कॉंग्रेस सासुदों ने पी-म के खिलाब जोरदार नारे बास लिए कॉंग्रेस नेता घुलाम नवी असाद और आनंद शर्मा ने आगस्ता को लेकर पी-म के बयान पर आपत्ती जटाते हों मामले के सुप्रीम कूर्ट की निगरानी में जाज कराने और पी-म के सदन के अंदर बयान देने की मांग की हमने पहले दिन से ही कहा कि अगर निश्पक्त जाज करनी होगी ट्रांसपेरंट जाज करनी होगी तो सुप्रीम पोर्ट, मानिटर, CBI इंक्वारी करनी चाहिए और दो महिने के अंदर जुलाई ऑगस्ट के सेशन में ये इस सदन के और उस सदन के बाँ पर दिखाने चाहिए हलकि सरकार ने कॉंगरेस के इस हंगामे को जादा तवच्छ नहीं दी, सरकार ने कॉंगरेस के हंगामे को उनका डर और बीचैनी खरार दिया दरसल शुकरवार को तमिलाडू के होसूर में चुनावी रैली के दोरान पी-म नरेंदर मोदी ने इशारो में कॉंगरेस अध्यक्ष सोनिया गांधी पर निशाना साधा था जब की रविवार को केरल के कुड़ूनाड में पी-म ने कहा कि देश उन लोगों के नाम जानना चाहता जिनोंने हेलिकॉप्टर डिल में रिश्वत लिए होगस्ता घूसकान पर कॉंग्रेस और बीजेपी के बीच आरपार की जंग छड़ी हुई है दोनों एक भूतने को घेरने का कोई मौखा नहीं छोड़ रहे हैं। अगस्ता पर सलसद में भहस हो चुकी है। लेकिन इसके बाद भी दोनों तरफ से वार पलटवार का सिलसिला जारी है। यूर रिपोर्ट इंडिया 24-7 प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी की डिगरी को लेकर मचा सियासी बवाल थमने का नाम नहीं ले रहा। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरिवाल ने प्रधान मंत्री की डिगरी को लेकर सवाल उठाए थे तो डिगरी विबात पर जवाब देने के लिए बीजेपी आज पूरे तांजाम के साथ मीडिया के सामने आई बीजेपी अध्यक्ष अमिर्द शाह और वित्द बंत्री अरुन जेटली ने तमाम आरोपों को नकारते हुए प्रधान मंत्री की सेटीपिकेट दिखाए अमिश शाह ने प्रधानमंत्री की बीए और में की डिगरी सारवजनिक की शाह ने कहा कि केजरीवाल के लगाया तमाम आरोब जूटें है शाह ने कहा कि केजरीवाल ने पूरे देश को गुमराह किया है वहीं वित्तमंत्री अरुण जेटली ने कहा कि इस विवाद को अब यहीं खत्म करने की जरूरत है श्री केजरिवाल ने नकेवल सारवजनिक जीवन का स्तर गिराया है दुनिया में देश का नाम जिसको कह सकते हैं बदनामी देने का भी एक बहुत बड़ा पाप किया है और मैं मांग करता हूँ कि केजरिवाल जीने देश और दुनिया की दोनों की माफी मांगनी चाहिए जब आपके पास कोई पुक्ता सबूत नहीं थे कि डिगरिया फर्जी है तो इतना बड़ा सवाल आपने कैसे खड़ा कर दिया किस चीज के किस सुचना के आधार पर आपने देश के प्रधान मंतरी को ऐसी चिठी लिखी किस सुचना के आधार पर मिडिया के लोगों को गुमरा किया किस सुचना के आधार पर देश की जनता के मन में ब्रहनती फैलाना क्या प्रयास किया इसका भी केजरी वाल ने मीडिया के सामने आकर जवाब देना चाहिए देश के सामने आकर जवाब देना चाहिए और पूरे देश से माफी मागनी जाहिए जैसे ही अमिश शाह और जेटली की प्रेंस कॉंफरेंस खत्म हुई आम आदमी पार्टी के नेताओं ने भी मोचा समभा लिया आम आदमी पार्टी के नेता आशुतोश और आशीश खेतान ने आरोप लगाया कि बीया की डिगरी पर नाम नरेंद्र दामोदरदास मोधी है जबकि उनकी मार्क शीट पर नरेंद्र कुमार दामोदरदास मोधी लिखा है आज हमने आम आदमी पार्टी के प्रवक्ताओं के उसी फ्रस्ट्रेशन को और उसी बॉकलाहट को देखा है जिस बॉकलाहट में उन्होंने अमिच्छा जी और अरुन जेटली जी को उसको अंग्रेजी में कहते हैं नेम कॉलिंग उनको गाली दे रहते हम उनके स्तर में उतरना नहीं चाहते हैं क्योंकि हमें एक राश्ट्रेश पार्टी है पूरे विश्व के सबसे बड़ी पार्टी है ऐसे में शालींता के साथ हम जवाब दे योचित होगा इनों ने दावा किया है कि नरेंद मोदी जी कि जो डिग्रीया है आजुनोंने सारुजनिक करने का काम किया आ股़ी पार्टी आपके माध्यम से देश की जंता को ये अभी जी दिखाई गई है वो डिग्री फरजी है फोर्ज्ड है अमिद शाह कोई भगवान नहीं है अरुन जेटली कोई भगवान नहीं है कि कुछ डिगरी वो प्रेस कॉंफेंस वे लाके रख देंगे और उसको देश की जंता और आमादनी पार्टी और तमाम लोग ये मान लेंगे कि वो डिगरी सच है बिहार के गया में चातर के हत्या पर सियासी संग्राम शुरू हो गया है चातर के हत्या के विरोध में बीजेपी ने आज बंद का आवाहन किया बीजेपी ने नितीश सरकार पर जंगल लाच का आरूप लगाते हुए जगे-जगे सड़कों पर प्रदर्शन किया बीजेपी कारेकरताओं ने इस दोरान नितक छात्र के धरना प्रदर्शन किया इस मामले में आरोपी जडियो एम लसी का बेटा रॉकी अभी भी फरार है पुलिस रॉकी की तलाच में जगे-जगे छापयमारी कर रही है उसका पता लगाने के लिए पुलिस उसके घरवालों की कॉल डिटेल्स की भी पढ़ताल कर रही है रौकी की तलाश में पुलिस की दो टीमें दिल्ली और रांची भेजी गई उधर बिहार के मुखे मंत्री नितीश कुमार ने बीजेपी के जंगल लाच के आरोपों को खारिच करते हुए कहा कि बिहार में कानून का राज है और अपराद करने वाले किसी भी शक्स को बक्षा नहीं जाएगा पुलिस अपना काम कर रही है पुलिस को जो हमारे यहां है इन्वेस्टिकेशन के मामले में पुलिस को पूरी आजादी है और पुलिस बहुत तेजी से अनुसंधान कर रही है आई जी वहां बैठ करके मोनीटर कर रहे हैं सीनियर स्पी को सुपर्वाइज करना है सीटी बिश्पी के लिडर्सिप में जो मुझको बताया गया है भी सिटी एस्पी के लिडर्शिप में ही ने साइटी गठन कर दी गई है इसलिए त्वरित कारवाई और जब अनुसंधान के क्रम में जिसकी भी संलिपता आएगी उस पर कारवाई होगी